SUP SINGLE USE PLASTIK MOEFCC MINISTRY OF ENVIRONMENT FOREST AND CLIMATE CHANGE न अनुसार SINGLE USE PLASTIK निक DEFINATION का इक आवी आपवा मावली PLASTIK ITEMS INTENTED TO BE USED ONCE FOR THE SAME PURPOSE BEFORE BEING DISPOSED OFF OR RECYCLE ये टाके ये भी वस्तु के जहनो एका जवारूपयों करी और पशीतारत येने DISPOSED करी द्यावामावे आने RECYCLE ना करो मावा समगरा पुर्थवी उपर छे ट्लू प्लास्टिक छे ये मानू 33 टका 1 3rd plastic जेशे ए SUP छे ए SUP जेशे ये fully decomposed थातू ना थी परंदू एटले के decomposed थातू ना थी decomposed थातू ना थी decomposed थातू ना थी बदले ये सू करेशे तो के continuously break down into smaller and smaller pieces ना ना तुपडा माँ सता थी भाजी थातू रहेशे अने दिमें दिमें microplastic बनी जेशे अने आपाट माइक्रो प्लास्टिक समंगर विशो मांटे बहुत मोटी समस्या चे microplastic में आला गला गरीते यानी harmful impact होई सकेशे और health यानी असर होई सकेशे यानी पृथ्षिय उपर इको सिस्टम उपर एन्वेर्मेंट उपर परियावरान उपर बथी उपर अला गलत असर होई सकते हैं तो आप माइक्रो प्लास्टिक । यह फूड चैन नी अंदर खुशी जाई से अने फूड चैन नी अंदर खुशी जाई से तो धिमे धिमे थोड़ा समय पहला वदू कियाओ Jewish दोई पैसिफिक नियंदध्र क्रेट सिफिक. गार्बेज ब surroundings नामनी इज़के ज़ुआ आी बाज आता? बाइओलोजिकल फांक्शन नी बाध करिए तो इंजेशन ओदे दाखल थोग जो माईक्रो प्लास्टिक हैं इंजेशन थी ये अंदर दाखल थी तो ये रीप्रोडक्टिव ओर्गनने डेमेज करेशे लंग्स लंग्सने डेमेज करेशे अथवा तो न्यूरोलोजिकल प्लास्टिक बाई प्रोड़क्ट डिस्पोजर जो लामबा समय सुधी प्लास्टिक वेस्ट बाई प्रोड़क्ट नू एक्स्पोजर थातू रहे तो कैंसर थाई सके छे अथ्वा इम्यून सिस्टम बन ओछी थाई सके छे अथ्वा पॉंजेनियल इंपेर्मेंट थाई सके परियावरान उपर माइक्रो प्लास्टिक अत्वा एस्यूपी नी सू छे असर ए चुई ग्रीनाउस गैस एमिशन थाई छे लगभग अठानू टका जितला एस्यूपी जेछे ए फॉसिल फ्यूल माथी बनावा माँ छे तमने ख्याला से के प्लास्टिक बनावा माटे जेछ ए आसमी जनिया बार्ट तन फॉसिल फ्यूल नो उप्योग थे छे अने फॉसिल फ्यूल जेछे ए ग्रीनाउस गैस नो थाई उसी मोटो स्त्रोत छे यह उपन मानवा माँ आवे छे के 2015 सुधी मा जियेच जीमा पांच थी दस टकानू योगदान जेछे ए एस्यूपी नु खुब जे लाम्बू डिस्टन्स टे छे ए हालिया करे छे ताजे तरना प्यास मा यह जानूआ मडेलू छे क्या माइक्रो प्लास्टिक्स आर फाउंड इन इवन रिमोट प्लेसिस ऑफ द वल्ड लाइक ता रोस आइस सेल्फ ऑफ अन्टार्क्टिका जेवा एवा जग्या कि यहां मानस बूग ओछा रहे छे असवा रहताद नथी रिमोट एस्ट एक द मंतर याड विस्तार से यहां पना माइक्रो प्लास्टिक मौची जाशे माइक्रो प्लास्टिक बिजू सू करे छे तो आख्या की मरीन इकोसिस्टम ने पन डेमेज करे छे दिमें धिमें करण कि समुद्र किनारे चांत यां प्लास्टिक पानी नी बोटल नी बदू नाखी दी देलोई शे आप बोटल ने प्लास्टिक ने बदू जे शे एस समुद्री जीवो मरीन ओर्गेनिजम्स खाई छे एले दिमें मरीन फूड वेब अने मरीन फूड चेन नी अंदर पन को अने यह यानी स्पीसिस ने हार में नुक्सन पहुंचाड़े शे अने मरीन इको सिस्टम ने ऑल्टर करे शे जमके ता पैसिफिक ट्रेस वाल्टेक्स तरीके जानी दिये कुस्टू शे अत्यार यह बाद करिया तो 68 चिटला यह वाद इस हो शे के जमने प्लास्टिक बेग जेक जेशे एने बेयन करीदी जेहां आनि उपर रती बन मुख देवोंigger भारते पण जेखे यह प्लास्टिक स्थिक बेग उपर रती बन मुख देवोखे शेर석 अनतर अंतर गत प्रोहिबीट प्ञतिवेंग केलॉ गत तो सिंगल यूज यूज प्लास्टिक सथाब्लास् प्लास्टिक फ्लेग एडले के प्लास्टिक ना चंड़ा, इयरबड्स, प्लास्टिक टाइरिंग, थर्मोकोल्ड आ बदा उपर प्रतिबन नुगे दीदो शे आने जो कोई विगती आनू वायो लेशन करे तो एने एनवियर्मेंट डेमेज कॉंपेंसेशन आपू परेशे, अथवा तो एनवियर्मेंट प्लास्टिक पॉल्यूशन ने डामवा माटे एक लीगल फोर्स पन स्थापवा मा आवेली छे अने यहना अंतर्गत एक PWMA rules अंतर्गत EPA बनाओं मा आवली शे, EPA शे Expanded Produce Responsibility आ बताना अंतर्गत, आ rules अंतर्गत एक national level नी task force चेशे, ए पन बनाओं मा आवली शे अने आ task force चेशे, ए अलग-अलग राजियो साथे coordination करी अने strengthening करवानूने बतु काम कर से विजी बात करिये तो 120 mm, 120 micron करता उची ठीकने स्थरावती प्लास्टिक बेग जेशे यहने लावा उपरपांट जेशे ए प्रतिबंद मुखी दीचेलों से विजी बात करिये के तो Bureau of Indian Standard द्वारा बायो डिग्रेडेबल प्लास्टिक ना अलग-अलग स्टांडर्ड गाइडलेंस धारा थोराणों नक्की करवामा आवेला छे पछी अवेरनेस केंपेंड चलावामा आवेले छे सिंगल यूस प्लास्टिक नी विरोधमा प्लास्टिक चलेंज यका थोंजे छे एनू बन आयो जन करवामा आवेले छे तो आलग-अलग बस्टू आवे छे सिंगल यूस प्लास्टिक ना संब्धिग